Knee pain, joint pain, arthritis is like any issue आपको है या आपको कोई भी तरह के joint में pain रहता है। उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। I know बहुत सरे लोग हमें messages भेज रहे थे कि वैन इस दा लाइफ। फाइनली 5.30 हम लाँच करने वारे थे कि एक ऐसी चीज एक ऐसा solution कि जो आपके joint related कोई भी इस्यू है उसमें बहुत जादा है उसके pain को inflammation को दूर करें। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आर्थराइटिस क्यों होता है। नी पेन होता है, जॉइन पेन होता है, जॉइन पेन होता है, जॉइन रिलेटेड इस्यूज क्यों इतने बढ़ चुकी है। उसका road cause solution सब के उपर हम बात करने वाले हैं। आपको बात करने वाले हैं आपको कॉंसी एक चीज है जो हम आज लाँच कर रहे हैं। through right human nutrition, जो आपको एक permanent solution दे सकता है for any kind of joint related, cartilage related issues। So, सबसे पहले तो इस very very important to understand कैसे knees काम करते हैं, जॉइन कैसे काम करता है। अब एक होता है bone, cartilage, ligament, tendon, ऐसे अलग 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 चीजे एकटा होकर एक joint बनता है। और हर एक का बहुत ज़दा important role होता है। बट उसमें, आप imagine कीजे कि सिर्फ और सिर्फ bone होता, सिर्फ और सिर्फ joint होता। तो problem यह हो जाता कि let's imagine कि आपका knee joint है। ठीक है? एक example लेते है, knee joint। अब यह जो knee joint है, वो femur bone, जो आपका thigh bone है, और जो tibia bone है, आपका shin bone, उसके यह दोनों के साथ connected है। आपका knee, अब imagine कीजे कि युनों वो एक दूसरे के साथ जब बिना कोई cushioning, एक दूसरे के साथ जब rub होंगे, तो क्या होगा? friction create होगा, और वो wear and tear create होगा, तो दो हड़िया एक दूसरे के साथ इस तरह से जुड़े नहीं, जब आप move कर रहे हैं, उसकी वज़े से उसको cushioning दिया गया है, और यह cushioning बहुत अलग-अलग तरह के होते हैं, जिसमें से एक सबसे significant होता है, cartilage. Okay, so to give you a simple example, आपको अगर मैं एक healthy joint का example दूँ, तो this is how your knee looks like. Okay, मैंने इसलिए यह example दिया है, because I want की, आप सिफ imagine ना करें, आप थोड़ा picture के form में भी देखें, so that it'll be very easy for you to see कैसे knee pain आँच इतना ज्यादा, क्यूं कामन हो चुका है और होता क्या है उसमें. Alright, so पहले तो यह video उन लोगों को तो जरूर भेजना, जिनको knee pain है, joint pain है, या bone related, joint related, even spine related को issue है. तो it'll be knowledge is empowering, knowledge is power, तो वो आपको जब knowledge मिल जाता है तो it becomes very easy for you, कि आप चीजों को apply करें और समझना शुरू करें, तो imagine कि यह आपका knee joint है, अब यह जो knee joint है, पटेला होता है, knee cap जिसे हम कहते हैं, उपर का bone है, femur bone, thigh bone, और नीचे का tibia bone, so shin bone, अब इसके बीच में, आप दे that is the cushion, वो fluid होता है, वो अलग-अलग तरह का cushioning होता है, उसमें ligament, you know आप cartilage बोल सकते हैं, उसमें कुछ-कुछ ऐसे fluid होते हैं कि जो उसको lubrication भी देते हैं, so basically synovial fluid वगेरा वगेरा जो आप कह सकते हैं, अब इसमें जो सबसे important role play करता है, that is cartilage, unfortunately उमर के साथ cartilage breakdown होना हो जाता है, bones तो होता ही है, बट आप जब बहुत ज़्यादा over exert कर लेते हैं, की तरह की movement बार-बार-बार होती है, या आप गलत तरह से कोई posture में लंबे समय तक बैठते हैं, या लंबे समय तक बैठा रहना होता है, use it or lose it, उसका इस्तमाल आप नहीं करते हैं, तो ये सारी वजह से होगा ये कि एक cartilage breakdown हो जाएगा, वहाँ पर बहुत सारे issue create होगा, knee में wear and tear create हो जाएगा, कभी-कभी genetic reason भी होता है, बट mainly lifestyle पे अगर हम focus करें, तो that is because of that, अब ये जब बिगड़ जाता है, इतना area, breakdown होता है, तो ऐसे कुछ issues create होता है, ये है osteoarthritis जितने लोगों को ह होता है, now this is the healthy knee, okay, उसका जो cushioning है ना, वो cushioning एक दम intact है, पर जब वो cushioning में तकलीफ हो जाती है, तो जाके osteoarthritis होता है, so osteoarthritis की बहुत बड़ी एक वजा जो है, that is cartilage weak हो जाना, breakdown हो जाना, अब एक दूसरा example, अगर मैं आपको दू, तो imagine, you know, मेर पास जो available है, उसे मैं और damage होगा ही होगा, पर उसकी वज़ा से आपको inflammation और pain create होने वाला है, sujin, swelling, stiffness और अलग-अलग किसम के दर्थ, अब, अभी मैंने केला खाया, तो imagine कीजे कि ये केला जो है, वो cushioning का काम करेगा, so it is elastic, थोड़ा flexible होता है, strong होता है, connective tissue, cartilage connective tissue है, so this is like that, तो वो क्या करेगा, imagine की ये दोनों के बीच में अगर एक cushioning आ जाता है, let's say की दूसरे के साथ, अब ये जब आप movement करते हैं, तो रब करते हैं, तो उसकी वज़ से जो यहाँ पर damage हो रहा था, नी में, वो damage नहीं होने वाला है, it is going to be, I am giving you a very simple example, you know, की जिसकी वज़ से वो cushion हो जाएगा, so cartilage के दो की काम होते हैं, एक है कि शौक एब्सॉब करता है, आप जब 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 करते हैं, imagine कीजे कि आपने कहीं पर भी hard surface है और वहाँ पर काफी जब किया, तो वो जो शौक लगता है ना, वो शौक एब्सॉब करता है cartilage, जो जटका लगता है, जो ज़र्क होता है, वो का दूसरा काम है, that is, friction को कम करता है, जो जब भी कोई भी joint का movement होता है, वो movement में जो friction क्रियेट हो रहा है, वो friction को कम कर देगा, you know, lubrication in a way बो प्रोवाइर करेगा, so ये सारी चीजे जो होता है, that is because of cartilage, अब आप समझ रहे हैं कि knee joint में या कोई भी overall issue में क्यों, जो यो का काम जो करता है, वो क्यों जरूरी है, आपका एक ही काम है कि उसको intact रखना, या तो वो जो damage हो रहा है, उसको थोड़ा सा delay कर देना, या reduce कर देना, that is our task, अब osteoarthritis, cartilage या ऐसे कोई चीज जो है, जो cushioning दे रहा था, उसके breakdown की वज़े से mainly होता है, but जो दूसरा type का arthritis है, ज सबसे पहला तो, वो autoimmune condition है, तो होगा ये कि autoimmunity की वज़े से, जब ओर active होता है immune system, मतलब कि जहां पर उसको attack करना चाहिए, कोई फोरेंचीज आजाती है, बोडी में और attack करता है, that is good, but rheumatoid arthritis में, जो autoimmune condition है, उसमें वो by mistake समझ लेता है, कि वो organ, वो tissue, वो joint उसका खुद का नहीं है, या तो वो damaging है, तो वो joint को ही attack करता है, मतलब कि body खुद अपने ही tissue के उपर और खुद अपने ही joint के उपर attack करता है, इसे कहते हैं autoimmune condition, rheumatoid arthritis, अब इससे inflammation create होगा, और इसी लिए rheumatoid arthritis is an inflammatory condition, inflammation होता है, so आपको उस condition में क्या करना है, पहला focus inflammation को down करना है, मैं करना चाहिए, यह lifestyle के माधियम से, और जो दूसरा है that is, आपको pain कैसे और ज्यादा, जो problem क्रियेट हो रहा है, वो और ज्यादा क्यूं ना बड़े कैसे ना बड़े उसके उपर आपको focus करना है, but mainly inflammation पे focus करना है, और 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 थी, osteoarthritis जो है, उसमें आपको mainly focus करना है, कै जैसे आप उस आर्थराइटिस को जो progressive है, उसे कैसे आप कम कर सकते हैं, और साप में pain को, stiffness को, swelling को, overall inflammation को कम कर सकते हैं, और cartilage को कैसे strengthen कर सकते हैं, तो अब आप थोड़ा बहुत समझ रहे हैं, now this is osteoarthritis, जिसमें वो fluid या जो भी cushioning है, वो वीक हुआ है, और यहां पर पूरा joint जो उसके ओपर attack हुआ है, so the whole knee is inflamed, this is how the body works, isn't it amazing, अब, John Hopkins Medicine, one of the most trusted sources when it comes to any sort of health information, health knowledge, उन्हो ने ये बताया है, research के मध्यम से, कि जब किसी को भी osteoarthritis, rheumatoid arthritis, pain related, joint related issue होते हैं, उसमें तीन magical चीजें आपको help कर सकती है, which are supplements, सबसे पहला आता है, glucosamine, दूसरा आता है, kondroitin, और तीसरा आता है, curcumin, जो हल्डी में पाया जाता है, अब यह जो तीन है, जब एक साथ मिल जाते हैं, they work magically for arthritis patients, इसी लिए, the good news is, अब मैं आपको बताऊंगी, कि कैसे आप उसे overcome कर सकते है but I want to share the much-of-weighted news with all of you and मैं यह काफी समय से research कर रहे थी, मुझे बहुत टाइम लगा उसको, you know, इसे launch करने के लिए, because I wanted to make sure कि मैं आपके साथ कुछ ऐसा लेकर रहूं कि जो आपको long-term solution दे, so, finally, are you ready? 3, 2, 1, and this is the product that we are launching today, for the first time ever, right human nutrition, जो मेरी खुद की supplement brand है, जो एक साल पह प्यार दिया है, इतना amazing feedback दिया है, लोगों के, इतने सारे health challenges दूर हुए है, that I feel motivated कि मैं नही नही रिसर्च करूं, नही नही चीजे आपके साथ लेकर आँ, कुछ ऐसा कि जो खाना, exercise, वो ही काफी नहीं है, you also need support कि जो आपको permanent, long-term, sustainable और root को उसके उपर focus करके result दे सके, this is called joint plus, RHN joint plus, और यह जो RHN joint plus है, इसमें मैंने डाला हुआ है, glucose amine, chondroitin, और curcumin, इसके अलावा बहुत सारे हैं इंग्रेटियन्स तर यह तीन इंग्रेटियन्स मैंने इसमें डाले हैं, the right dosage, और जो clinically proven, you know, ingredients है, मैंने इसमें डाले हुए है, to ensure कि किसे को भी अगर नी पेन ह यह किसके लिए है, नी पेन अगर है, अगर कोई भी किसम का जॉइंट पेन है, बॉडी में इंफ्लेमेशन है, या आपको Osteo Arthritis, Rheumatoid Arthritis, या आपको Glucosa Mind बोला गया है लेने के लिए, आल राइट, So then in that case, आप जरूर इसको ले सकते हैं, आप मैं आपको समझाती हूँ कि क्यों यह जरूरी है, अब इसको आप ज्यादा काफी डीटेल में जान सकते हैं, मैं सिर्फ आपको एक साइट दे देती हूँ, so that you can just go there and read a little bit about it, आप जा सकते हैं, RightHumanNutrition.com slash joint plus पे, मैं यहां पर लिंक भी डाल देती हूँ, जैसे ही यह वीडियो भी खतम होता है, मैं दिस्क्रिप्शन में भी वो लिंक डाल देती हूँ, अब अभी के लिए RightHumanNutrition.com slash joint plus, और plus में आपको लिखना है PLUS, साइन नहीं है, अब वहां पर सारी डीटेल है, बट अभी के लिए let me first understand, यह कैसे काम करता है, सबसे पहले Glucosamine, तो पहले तो आपको natural कोई खाने में से नहीं मिलता है, इसलिए आपको सप्लिमेंट फॉर्म में लेना पड़ता है, अब वह आपकी mainly cartilage health के लिए अच्छा है, वह even IBS जतने लोगों को होता है, irritable, not IBS, but mainly IBD, irritable bowel, inflammatory bowel disease जो होता है, उसमें बहुत ज्यादा वो help करेगा, even वो asthma allergy किसी को है, sports injury हुई है, यह सारा research बता रहा है, which I am reading, chronic lower back pain, you know, rheumatoid arthritis or osteoarthritis, इतनी सारी चीजों में glucose mind जो है, वो help करेगा, उसका एक case study भी है, जो भी मैं, जो मैंने site बताया, वहाँ पर डाला हुआ है, वो ज़रूरा बाद में जाकर बढ़ सकते हैं, दूसरा, chondroitin, chondroitin क्या है, वो inflammation को down करेगा, यानि कि pain कम होगा, आपका inflammation, swelling, stiffness जो हुआ है, वो आपका कम होने वाला है, cartilage breakdown को वो कम कर देता है, and interestingly, 2017, thank you so much everyone, यहाँ पर जो भी लोग लिख रहे हैं, you know, question जो भी है, I will surely answer जैसे यहाँ पर Sangeetha Chauhan is asking कि कहां से purchase कर सकते हैं और क्या cost है, वो बताईए, so आप www.righthumannutrition.com slash joint plus, वहाँ पर जाएंगे, सारी detail है, बट मैं आपको जरूर यह बता दू, कि क्योंकि launch है, तो we are going to give you 30% discount, yes, why, because आप सबसे पहले हैं, जो इसको सुन रहे हैं, इस वीडियो को अगर आप देख रहे हैं, that means you are the first few people who are watching, and you are going to experience the whole thing, और इसे लिए, you all are very special, तो मैं आपको यह 30% discount offer देने वाली हूं, specially for launch, but interestingly, so I will take, I will take, you know, आपके जो भी questions है, but अभी के लिए, यहाँ पर प्रीती शिंदेपोर रहे हैं, please save this live video, I will try to save it, again, so many people are saying, SD Desai is saying, can we see this video in future, wow, wow, thank you so much, engineer Naeem, Faisal, you are so clear about your subject, impressive, thank you so much, you know what, थोड़ा, मुझे अभी पिछले काफी समय से, almost, I don't even remember, but maybe, काफी महिनों से, जब मैं इसके ऊपर research कर रहे थी, मुझे रात को सपने भी नीपेन के आते थे, can you imagine, मतला मैं इतना सारा पूरे दिन में, मैं सिफ उसके, you know, ऐसे कुछ, मैंने प्रिंट आउट निकाल कर anybody who used to come to my room, मुझे बोल रहे थे कि आप क्या scientist हो, but let me tell you kondroitin, kondroitin के ऊपर एक research हुआ था, ध्यान से सुनना, 2017, 2017 में एक research किया गया, 604 लोगों के ऊपर, survey किया गया, experiment किया, ये 604 लोग थे, जिनको knee osteoarthritis था, अब उनको kondroitin sulfate दिया, NSAID दिया, NSAID का मतलब होता है, non-steroidal anti-inflammatory drug, दवाई है वो, जैसे की selly coxib करके एक NSAID होता है, जो osteoarthritis या ऐसे कोई condition में दिया जाता है, तो वो दिया, और, you know, placebo दिया, अब, जब study किया, तो जो survey आया था, जो result आया था, that was, कि जो लोगों को, you know, selly coxib दिया गया था, जो NSAID है, जो दवाई है, उनको जितना result मिला, उतना ही, similar result, almost same result मिला था, उन लोगों को, जिनको kondroitin दिया गया था, वाँ, this is interesting, इसका मतलब यह है कि अगर आप kondroitin लेते हैं, तो आपको वो दवाई, जो आपको दी जाती है, NSAID, जिसका side effect भी होता है, let me also tell you, लंबे समय तक लेते हैं, side effect होता है, वो नहीं होता अगर आप kondroitin ले लेते हैं, all right, kondroitin sulfate, plus अगर उसमें glucosamine आजाता है, glucosamine और kondroitin दोनों जब एखटा हो जाता है, magical result produce होते हैं, this is what the research is saying, उसका again case study मैं यह डाल देती हूँ, even यह research जो बताता है, पूरा लंबा अगर आपको देखना है, उसका भी मैं study link आपके लिए छोड़ देती हूँ, in case anybody wants to see in detail, glucosamine और kondroitin दोनों जब एखटा होते हैं, तो kondrocyte, जो cell होते हैं, जो cartilage के लिए बहुत जब जब ज़रूरी है, cartilage breakdown को जो बचाते हैं, वो kondrocyte को वो protect करेगा, okay, isn't this amazing, और plus मैंने उसमें curcumin भी डाला है, curcumin guys is so, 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 so powerful and that too, अच्छी quality का curcumin, so, मैंने इसमें जो डाला है, that is, nano curcumin extract 95%, यह बाकी सारे जो curcumin होते हैं, उसमें इसका bio availability बोलो, यह absorption, यह आप overall उसका जो result आता है, जो anti-inflammatory उसके अंदर property है, वो कई गुणा स्यादा होती है, alright, so it is a very good quality of curcumin, जितने लोगों को भी body में पेन या inflammation रहता है, उनके लिए curcumin is like magical, okay, आम लोगों के लिए बीजिन को नी पेन नहीं है, कोई भी किसम का पेन नहीं है, हल्दी is very, very powerful, especially जब उसका season है, जब, you know, वो जो कच्छी हल्दी आती है, winter में especially, कभी उसे ना भूलिये, always take that, during winter time, okay, it is magical, वो आपको पूरे साल का फाइदा देने वाला है, so, it is anti-inflammatory, articular flexibility के लिए curcumin बहुत powerful है, but चौती एक चीज मैंने इसमें डाली है, that is hylonoric acid, आपने बहुत सुना होगा skin को लेकर, hylonoric acid, right, लोग बहुत laurel वगेरा के air भी आती है, hylonoric acid वाला serum ले लो और cream ले लो, क्यों hylonoric acid is important, not just for your skin, but कोई भी ऐसी चीज जिसमें वुसके नाया, nail आय hair या even आपके bones और joints जो है, उसको hydration चाहिए, उसको lubrication चाहिए, उसको healing चाहिए, और उसको cushioning चाहिए, ये चार चीजे देता है आपका hylonoric acid, तो वो भी मैंने इसमें डाला है, और जो सबसे important एक और चीज डाली है, जो लोग miss कर जाते हैं, अगर आपको knee pain है, या arthritis है, या rheum कह सकती हूँ, और मुस सब का कम होगा, okay, vitamin D जो कम होता है, calcium absorption नहीं होता है, vitamin D is important for calcium absorption, तो वो भी कम हो जाएगा, होगा क्या, vitamin D भी कम है, D भी कम, you know, I mean, your calcium is also low, और अब B12 भी कम होता है, okay, ज्यादा तर लोग, especially जो लोग vegetarian है, उनका तो कम ही होगा, in most cases, और इसलिए, ये तीनो भी मैंने इसमें डाले हैं, D, calcium B12, ये तीनो उसमें डाले हैं, so you can always check the ingredient, और जबी भी आप कोई भी चीज लेना, ingredient जरूर पढ़िये, उससे आपको पता चलेगा कि कुछ अगर unwanted चीज है, वो तो नहीं डाली ना, इसमें I have not added any unwanted thing inside, और बॉजवेलिया सराता inflammation down करता है, pain down करता है, और natural चीज है वो, जो भी मैंने इसमें डाली गई है, और एक MSM करके एक चीज है, MSM, आपने बहुत लोगों ने सुना होगा, अगर नहीं पेन है ना, तो मेबी आपके doctor, या physio, या इसे कोई इनसान ने शाए, बताया भी हो सकता है, या इवन आपके जितने लोगों को magnesium की कमी होती, उनको नीद नहीं आती, उनको muscles phasm होते रहता है, उनको joint में पेन रहता है, उनको बार-बार, you know, inflammation body में होते रहता है, क्योंकि आप relax नहीं होते है, और magnesium की कमी होगी, तो relaxation नहीं आने वाला है, okay, so बहुत सारी चीजे मैं आपको समझाई, but let me tell you क्या करना, lifestyle wise, तो एक तो आप joint plus ये हर रोज लंच के बाद तुरंथ, breakfast के बाद भी ले सकते है, no problem at all, but lunch के बाद तुरंथ, आप जरूर इसे ले सकते है, कोई भी एक meal के बाद, पानी के साथ लेना है, एक ही इसमें मैंने जो टेबलेट दिया है, वो एक ही आपको लेना point plus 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 sign नहीं है, वहाँ जाएंगे, सारी डीटिल है, यहाँ पर वर्शा इस आस्किं कि क्या ये Canada शिफ होता है, unfortunately, right now, what you can do is, मेरे टीम को आप, जैसे ही वेबसाइट पर जाएंगे, आपको एक कॉंटक मिलेगा, वहाँ पर जा सकते हैं, यहाँ तो मैं यहाँ उपर दिस् इसे ड्रॉप कर दीजेगा, but आप अगर इंडिया में ही हैं, तो आप साइट पर ही जा सकते हैं, you can directly purchase, अब मैं आपको लाइफस्टाइल सारी क्या होनी चाहिए, वो भी बता देती हूँ, because I want कि आप जोईन प्लस जब ले रहे हैं, और उसके साथ साथ लाइफस्टाइल म में, okay, या तो कोई cartilage breakdown हुआ है, और उसकी वज़े से ankle या कोई भी किसम का पीन है, तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा जरूरी है, okay, या डेली में हो सकता है, Nikita, but as I said, you have to go to the website, अगर आप इंडिया में है, go to righthumannutrition.com slash joint plus, अब सबसे पहला लिख लीजाए, hope कि ये कु ज़्यादा तो लोग जिनका overweight होता है, उनको knee pain ज़्यादा होता है, knee replacement उन लोगों को ज़्यादा करवाने की जरूरत पड़ती है, जिनका जरूरत से ज़्यादा वजन है, उसका simple सा logic है, आपके organ बने हैं, specific load को उठाने के लिए, okay, अब जब आप, let's say, 50 kg का load उठाने के ल मतलब कितना extra दिया, 30 kg extra दिया, अब ये 30 kg extra load एक बार आयना चलता है, पर जब बार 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 आना शुरू करें, एक दिन, एक हफता, एक महिना, एक साल और फिर कुछ साल जब हो जाता है, तो क्या होगा, कि वो pressure फील करेगा, आपके उपर कोई pressure दे दे और आपके बस यही वजन को उठाते हुए, तो कैसा रहेगा, यह ब्रेक डाउन, आप एक समय के बाद बोलेंगे, अब यह वजन उठा लो, मैं ढंक से चलनी पारी हूँ, यह इसलिए होता है, because the weight is too much, तो पहले तो वजन कम कीज़ें, दूसरा, उसी के साथ important आता है, अब वजन बढ आने के साथ साथ, अगर muscle बढ़ाते हो, तो वो load joint के उपर नहीं आएगा, अब बहुत interesting चीज़ें, वो समझी है, ठीक है, अब imagine कीज़े कि आपको neepin है, neepin क्यों हुआ, पता है, एक तो overload है, weight की वज़े से, अब आपके muscle अगर कम है, अब यह जो, आपका mass है, हड़ी के असपास दू चीज़े होती है, fat और muscle, ज्यादा क्या होना चीए, muscle, बट ज्यादा तर लोगों का होता क्या है, तो बुले fat, अब fat is not to take the load, fat को design इसलिए नहीं काया गया, कि वो load ले, load लेने के लिए muscle बनाया है बगवान ने, और flexibility movement के लिए joint बनाया है, बट हम लोगों ने क्या किया, कि हमने fat बड़ा दिया body में, कि जो तो load लेनी रहा है, अपका 30 kg extra जो है उसका, और हमने muscle को कम कर दिया, क्यों? उमर के साथ muscle कम हो जाते हैं, अगर आप muscle building activity नहीं करते हैं, तो कम हो जाते हैं, बैठे रहने की वज़े से कम हो जाते हैं, प्रोटीन इनफ नहीं ल क्यों आपको physio के पास जब जाते हैं, और जब knee pain हुआ था, तो उन्होंने क्यों अलग-अलग तरह के extension और curl और कुछ-कुछ-कुछ ऐसी exercises करवाई कि जो नहीं के आसपास के muscles को strong करें, you know, calf को strengthen करवाया, quadriceps को strengthen करवाया, outer inner thigh को strengthen करवाया, क्यों? because they know कि ये damage जो अब हुआ है वो बाद में भी हो सकता है अगर muscle strengthening नहीं किया, I hope you are able to understand, right? तो वो जरूर कीज़े, अच्छा उसी के साथ-साथ, high impact activity को avoid कीज़े, जैसे बहुत ज्यादा running, jogging, skippings, you know, या ऐसी चीज़े जिसमें jump है, जिसमें jerk है, जिसमें fast कुछ भी करना है, okay? जिसमें बहुत ज्यादा movement एक साथ हो जाता है, जो आपका joint लेना सके, ऐसी movement को avoid कीज कीज़े, you know, बहुत सारे लोग नहीं समझते है, even I would recommend अगर बहुत जदा knee pain यासा कुछ भी है, excessive है, तो डॉक्टर की सला से ही zumba aerobics कीज़े, okay? वो भी आपको बहुत ध्यान से करना पड़ेगा, साथ में, कौन से exercise करने चाहिए, तो low impact exercise, मतलब कि जिसमें jumping नहीं है, जिसम बहुत लोड देना नहीं होता है, आपके joint के उपर, जैसे की cycling, जैसे swimming, okay? कुछ-कुछ ऐसी चीज़े, जिसमें आपको, swimming is like one of the best things, आपको कोई भी joint के related issue होना, swimming करेंगे, muscle flexible होंगे, muscle relaxed होंगे, और इसकी वज़स से जो joint के उपर लोड आर था न, वो नहीं आने वाला है, alright अच्छा, उसके साथ-साथ nutrition, जब हम nutrition की बात करते हैं, तो दो तरह का खाना जरूर एग कीज़े, and that is, number one is protein, very important, very very important, आप देखिये, हर मील में क्या protein है इनफ, और protein shake की जरूरत पड़े, you know, I do have protein shake, जो राइट human nutrition पे अवेले है, जो मैंने एक साल पहले launch किया था, जो मैं खुद ले रही हूँ, खाने में से लीजे बहले, पूरा नहीं हो रहा, तो supplement के उपर जाईए, okay, supplement के बारे में याद रखे, that supplements are not replacements, मतलब कि जो खाने में से मिल सकता है, वो अप supplement से ले लो, ऐसा नहीं करना है, खाने में से जो नहीं मिल रहा है, वो अप supplement में से लीजे, and supplement has no side effect, अगर वो अची quality का होगा, और जब जितना जरूरत है, उतना ही लिया, चीप quality नहीं लिया, okay, so protein, दूसरा जो खाने में ध्यान में रखना है, that is, क्योंकि arthritis और omat, और arthritis ने पेने से कोई भी condition का मतलब ही है, कि आपको inflammation है, तो अगर inflammation है, तो anti-inflammatory food add करना है, जैसे कि, आप fruits खा सकते हैं, seasonal, okay, भले mango क्यों ना हो, it is anti-inflammatory, जो भी seasonal fruits मिलते हैं, वो सारे खाये, watermelon है, mushroom है, या, you know, grapes मिल जाती है, orange है, apple, banana, anything, और vegetables, capsicum, amazing, amazing anti-inflammatory food, okay, capsicum, cruciferous vegetables, जैसे कि cauliflower, या cabbage, या broccoli, ऐसे सारी चीज़े जो आपको inflammation को कम करने में help कर सके, वो अपने खाने में add कर दीजे, और उसके साथ-साथ, yoga is really powerful, अब जरूर, उससे क्या होगा, flexibility कम होती है, कुछ लोगों की, जिनको भी joint issue है, तो वो flexibility improve करने के लिए, stretches, yoga वगेरा का support लीजे, always do it under supervision, कोई trainer के साथ कीजी, even weight training भी trainer के साथ करना है, and last is blood report, अपका blood report निकल कभी कभी, uric acid बढ़ जाता है, तो उसकी वज़े से भी knee pain कुछ लोगों को होता है, okay, तो देखे कहां पर root cause क्या है, kidney, liver, profile, क्या वो सही है, क्या cholesterol बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, lipid profile खराब है, क्या आपके, you know, overall body में inflammation देखा रहा है, वहां पर report में, देखे सारी कि ये कैसे blood report देखा जाता है, ask your doctor, ask your nutritionist, ask your coach, okay, खुद जानिये, जैसे मैंने ये जब join plus बोला, तो I am explaining कि ये क्यों लेना चाहिए, तो समझ ये क्यों लेना, तो क्यों समझते हैं, तो उसका result भी आपको समझ में आता ही कि क्यों मिलता है, alright, अब, कुछ लोगों को, जिनको rheumatoid arthritis है, उनको अपने खाने में से तीन चीज़े ज़रूर अवाइड करनी है, at least elimination phase, जो मैं कहती हूँ, healing phase, उसमें आप अवाइड कीजे, कुछ हफतों के लिए, okay, अब मैं आपके साथ जब one to one काम करती हूँ, तो मैं आपको specifically body के लिए बता सकती हूँ, क्या आपके body के यह क्या सही है, बट अभी एक मैं general idea दे देती हूँ, जिनको भी rheumatoid arthritis है, wheat, गे हूँ, हो सके कुछ दिनों के लिए बंद करके देखे, दूसरा है sugar और तीसरा है milk, तीन चीज़ को जब आप दूर करते हैं, automatically आपके body में inflammation धीरे धीरे लो होना शुरो हो जाता है, वो क्यू वो हम शायद कोई दूसरे वीडियो में देखेंगे, बट अभी के लिए तीन चीज़े आप थोड़ा अवाइड करके देखे, you will feel much, much, much better, osteoporosis जितने लोगों को होता है, उनका bone mass में तकलीफ है, bone mass जो है वो, you know, porous हो जाते है, bones, joints वगेरा, तो उसको भी रोकने के लिए आपको this thing can help, क्यों, glucose mine से लेकर, glucose mine is also, you know, osteoporosis में भी study किया था, does it help, it does help, tingling sensation कुछ लोगों को होता है, उसमें भी ये help करता है, so these are some of the things जो मैं अभी आपको बता है, not some, but बहुत सारी चीज़े आपको बता ही है, यहाँ पर let me take a few questions, let me see Facebook पहले तो, wow, so many questions, guys, आपने जो पहले लिखा होगा, I won't be able to see that, तो फिर से मुझे आपको बता सकते है, Naseem Akhtar, I am from Dubai, I have joint pain and osteoarthritis, अभी के लिए अगर आप है, तो मैं ओपर एक नमबर डाल देती हू, वहाँ पर या तो आप वेबसाइट पर जो नमबर दिया है, वहाँ पर एक WhatsApp message drop कर सकते है, and they can help you with it, अ अभी अगर आप joint plus buy करते हैं, तो अभी के लिए 30% discount offer है, only as a launch offer, 30% discount है for now, Amazon पर फिलहाल नहीं है, शाहिन, आप doctor भी हो गई है, no I am not a doctor, people who don't know me, बहुत सार लोग मुझे message में Dr. Shivangi कहते है, I am not a doctor, okay, आपके doctor जो कहते हैं, उनकी भी सुनिये, उनकी ज्यादा सुनियेगा, in fact, मैं जो बतारी हूँ, it is from my experience, from my research, and also let me tell you, कि मुझे भी कुछ समय पहले, I also experienced knee pain, और वो knee pain मुझे हुआ था, जब मैंने एक particular course किया था, जहां पर extreme physical activity करनी थी, मैं उसका नाम नहीं देना चाहती but मैंने जब वो किया, continuously दो दिन का course था, जहां सुबह से शाम तक मुझे वो exercise करना था, उसमें इतना ज्यादा मेरे नी के ओपर लोड आया, that I started having the pain in my knees, और वो जाई नहीं रह था, MRI तो बोल एकदम perfect, you know, उसे पहल एकसरे करवा, एकदम perfect, कुछ भी खराबी नहीं थी, और और फिर मैंने सोचा किया, रेसा तो कैसे कि इसका कोई हिलाज नहीं है, डॉक्टर भी बोल रहे हैं कुछ नहीं है, आप, you know, ठीक है, एक डॉक्टर भी बोलता, आपकी दिमाग में पेन है, बोडी में नहीं है, नहीं है, मेरे दिमाग में क्या फिक्स करने की जरूरत है, I पर पीन नहीं जा रहा था, फिर मैंने जब रिसर्च किया, you know, जॉन होपकिन्स का पूरा एक लंबा सा सेमिनार था, मैंने अटेंड किया वो और उसमें वेबिनार था, अनलाइन था, और पूरा अटेंड करने पर उनके वहां पर जो प्रोफेसर जो दॉक्टर थे, उन्ह अगर कुछ भी काम में नहीं आ रहा है, तो take support, okay, कुछ ऐसे nutrients, कुछ ऐसे ingredients कि जो आपका body खुद नहीं बना सकता है, but उसको जरूरत है, take support, I took that for a few months, और जब मुझे Everest Base Camp जाना था, EBC जाना था, उससे पहले ही मैंने शुरू किया, and I completely got read of that pain, अभी मुझे बिल्कुल भी जब मैंने doctor को भी बताया दिया, like, see, I told you कि आपकी दिमाग में है, but मैंनों को यह नहीं बुला कि मैंने यह supplement शुरू किया था, but the thing is that, you know, this is something I totally believe in, आप अगर इसको कुछ हफतों तक लेंगे, you might start, I cannot say, हर एक इंसान सौ लोग लेते हैं, तो सौ लोग का pain एकी हफते में च महीने में फरक पड़े, कुछ लोगों को तीन महीने में फरक पड़े, right, but I hope कि इससे आपको result मिले, yes, कभी-कभी gas की वज़े से, शाट तम अगर हो रहा है, तो उसकी वज़े से भी हो सकता है, yes, absolutely, jaya khatri, thank you so much, thank you, it means a lot, pushpa, I am RA positive patient, अगर आपको RA है, pushpa जी, जरूर, you know, you can try this, और जो जो कुछ कुछ चीजे मैंने बताई है, wheat, gluten, gluten की वज़े से, wheat, sugar और, you know, यह सारी चीजे आप अवाइड करे, milk वगेरा, thank you so much, abhisne7 on Instagram, ashwagandha is also good, yes, ashwagandha ले सकता है, dharmesh, और साथ में exercise, बड कैसी exercise वो जरूरी है, whey protein is good, yes, shub am, I am shub am, absolutely whey protein, अच्छा है या नहीं है, उसके ऊपर YouTube पे मैंने detailed video किया है, तो अब वहाँ पर जाएए, fit भारत देखिये, and you will find a detailed video on it, बड एक summary दे देती हूँ, protein, shake supplement के फॉर्म में जो लेते है, you know, जैसे यहाँ पर है, यह, this is good and bad both, कैसे, पहले तो quality, जैसे हम लोग जर्मनी से यह protein लाते है, it is the highest quality of protein, premium protein, पहले तो quality of protein should be good, secondly, आप जो भी अपने body में डाल रहे है, you have to ask ingredient में क्या है, तो मुझे परसनली शुगर में सुख्रालो, स्माल्टो, परसनली लंबे समय तक अच्छा नहीं लगता है, I don't like it, तो मैंने स्टीविया लीफ एक्स्ट्रेक डाला है, तो वैसे ही कुछ कु अप्टिप्लाइड बेनिफिट्स, अलग-अलग तरा से, okay, stairs up and down के time पर पेन होता है, अनाभी का, you know, देखे कि क्या है, डाइग्नोसिस जरूर करवाये, maybe cartilage का breakdown हो सकता है, या wear and tear हो सकता है, overall, आपके knee, joint के ऊपर, check with her doctor, and definitely you can try joint plus, 100%, you feel tired all day, जैश 39, फटी के ऊपर मैंने कुरा लंबा वीडियो किया है, जो आने वाला है, यूटिप के ऊपर जल्द ही आएगा, I think 2 हफते होंगे, but it is going to come very soon, but अभी के लिए, वाइटमिन D चेक कीजे, वाइटमिन D कम होता है, तो थकान होती ही होती है, in 99% cases, दूसरा आता है sunlight लीजे, सुभह उटने के साथ, टेक sunlight, 20 minutes, within 2 hours of sunrise, तीसरा movement आपकी कम होगी, तो भी थकान होगी, और चौथा caffeine के ऊपर बहुत ज्यादा dependent ना रहिए, at least अगर लेना है, तो लिमिट में और बो भी 1st half of the day में लीजे, रोतेला सांगो, say my name, ओल दिया मैंने, लिंक भेजिए प्लीज, इश्वर सिंग, परमार इश्वर सिंग, लिंक मैं, जैसे वीडियो खतम हो जाता है, मैं देती हूँ, बढ़ अभी के लिए, you can just type, go to your google chrome, या जो भी यूज करते है, righthumannutrition.com, slash joint plus, ये कितने समय तक लेना है Shema, Shema ideally कोई भी supplement जो होता है, वो तीन महिने में, ideally कोई भी तरह का supplement तीन महिने में proper result दे सकता है, so recommended is कि आप तीन महिने के लिए रहा देखिये, but let's say उसे पहले ही आपको ठीक हो जाता है, तो again I will not say कि बंद कर दीजे, maybe check with a doctor, nutritionist जरूरत पड़े तो और फिर बंद कीजे, because normally आपको भी supplement दिये जाते हैं, even by a doctor, okay, वो तीन महिने ही बोलते हैं और कहते हैं कि भले आपको ठीक भी हो जाए, तो भी उसे चालो रखिये, because further damage future में ना हो, क्योंकि अब नी का तो इस्तमाल, जॉइन का इस्तमाल तो करने ही वाले है, thank you so much Sunil Kumar Bharti, it means a lot, means a lot, people who are out of India, जो लो जाएंगे वहाँ पर भी available है, और जैसे वीडियो खतम होता है, I'll keep the number also there, in description, what is the website msgandhi11, it is righthumannutrition.com, और अगर joint plus तेखना है, तो slash joint plus कर लीजे, Hi ma'am, you are not responding to my question, sorry Jigmet09, what is your question, there are so many questions that probably मैं नहीं समझ, you know, ले पाऊंगी सबको, Sandhya, Atas, you explained so well, thank you so much, meet well, vitamin, ठीक है, is it for all age group, yes, yes, absolutely, yes, even abhi मेरे पास, you know, 20 साल के लोग भी हाते हैं, जिनको नीपेन होता है, मैंने भी ये लिया हुआ है, right, So, basically, this is powerful, this is powerful, thank you Nikgunj, Knee pain during pre-menopause phase, Karira Kiran, Kiran आपको अगर pre-menopause stage है, तो उसमें hormonal imbalance भी है, उसकी वज़े से भी हो सकता है, नीपेन, और नीपेन, overall, क्यूंकि एक certain उमर हो चुकी है, Cartilage breakdown हुआ होगा, knee breakdown होते ही है, bones basically, तो उसमें ये definitely help कर सकता है, मैं मैं एक वीडियो तो डाला है, इंस्टाग्राम के उपर, इनकेस आपने ना देखा होतो, शोल्डर स्टिफनेस के लिए क्या करें, माथूर ने पूछा है, शोल्डर स्टिफनेस के लिए है ना, जुस्ट मेक शर कि आप किसी के सूपर विजन में पहले तो कर रहे हैं, खुद बखुद ना कीजेगा, जैसे कि एक सिंपल एक्सराइज देते हैं, जितने लोगों को भी फ्रोजन शोल्डर वगेरा होता है, आप वाल पकड़ लीजे, वाल पे इस तरह से 90 डिग्री एंगल पे अपने हाथ को रखे, वाल को टच होना चाहिए, अपका हैड, आपके शोल्डर, आपका हिप और आपका एंकल, और इस तरह से खड़े रहके, आपको दोनों हाथ को वाल से आपका हाथ दूर ना हो, इस आप खुद भी चेक कर सकते हैं कि कुछ लोग यहाँ पर आगर ही अटक जाता है क्योंकि उनका हाथ दूर हो जाता है वाल से, तो ऐसे कुछ-कुछ एक्ससाइज होती हैं, आप कुछ अच्छे फिजियो या कोई अच्छे डॉक्टर हो, उनकी सालासे या कोई ट्रेनर हो, परसनल ट्रेनिंग जो करवाते हो, जिम ट्रेनर हो, उनको पूछ सकते हैं, वो और क्वालिफाइड, एन अपना, युनों, स्लीपिंग पोजिशन भी चेक की जागा, कुछ लोगों को शोल्डर स्टिफने स्लीपिंग की वज़े से भी आती है, कि उनकी पोजिशन कभी गल अच्छा, सॉरी, प्लीज से थे वेबसाइड नेम स्लोली, ठीक है, निकिता, इस निकिता अग्रवाल, इस, रिट्यूमनुट्रिशन.com, रिट्यूमन, ह-U-M-A-N, N-U-T-R-I-T-I-O-N, रिट्यूमनुट्रिशन.com, slash, जॉइंग प्लस, केत की भट, बहुत जॉइंट प्रॉब्लम है, नॉट अबल तो एक्सरसाइज, नॉट एक्सरसाइज राइट नॉट जब तक, सही नहीं हो जाता है, अभी के लिए, आपका फोकस क्या होना चीए, नी रिकावर हो जाए, हीलिंग हो जाए, उसी के बाद, आप सला से पूछ सकते हैं कि राइट नॉट अर्यू इन स्टेज के आप साइकलिंग कर सके या नहीं, और मॉसल स्रेंदिनिंग जैसे सोते-सोते कुछ-कुछ एक्सरसाइज लेक की जो जरूरी है, काफ, quadricep, inner thigh, outer thigh, और hamstring, जो जरूरी है, वो जरूर कीजिए, I take protein nutrition, okay, if it is Queen's making her story, अगर आपको वो result दे रहा है, I take it, I want to join your team, can you tell me the process, Deepak, M5, अगर आप Mदबाद shift हो सकते हैं, मेरी team को contact कीजिए, they will guide you for the same, team, team का number आपको मेरे कोई भी social media या website से मिल जाएगा, tablets का name, Madhu Bhathija Makeup Artist, it is Joint Plus, Joint Plus, yes, we have Gurvinder Kaur, we have 30% discount right now, as a launch offer, I have already put it in the description, I have already put it in the comments, you know, people who, on Facebook, I have put it on Insta, it will be difficult for me to type while live is on, but Facebook के उपर, मेरी टीम ने अरड़ी यहाँ पर एक लिंक डाली है, righthumannutrition.com slash joint plus, okay, people are asking how to order, I hope की, I think वो पुराना question है आपका, I am having PCOD and obesity, what should I do, और अपने एक sad smiley रखा है, don't keep a sad smiley, be a, you know, happy person, because you are listening to something की, जो आपको solution दे सकता है, right, Sandhya, so सबसे पहला तो वजन कम करने पर पहले फोकस कर सकते हैं, दूसरा, insulin resistance, जो PCOD है, उसका root cause insulin resistance, तो उसके लिए आपको यह देखना है कि blood sugar को balance करना है, blood sugar जब balance होगा ना, तो PCOD के symptom भी कम होगी और PCOD इवेंच्वली जाएगा, अब PCOD के लिए, you can ensure की blood sugar regulation में fiber, आप देखे, खाने के साथ, क्या veggies ले रहे हैं इनफ, fiber ले रहे हैं की नहीं, दूसरा, protein आपके हर मील में हैं की नहीं, वो सारी चीज़ों को ensure करे, right, so that, आपका blood sugar spike ना करे, totally, spike करेगा ना तो वो उतना ही ज्यादा PCOD वगेरा problem क्लिएट करेगा, कभी-कभी एकने भी हो जाएंगे, you know, अलग-अलग तरह की skin issues भी हो जाएंगे, टेक स्मॉल स्टेप्स, जो भी आप देखते हैं वीडियो में regularly, Instagram, Facebook, YouTube, कहीं पर भी आप मेरे वीडियो देखते हैं, फिट भारत के नाम से या कुछ शिवांगी देशाई, जो इंस्टा पर है, वहां पर जो भी देख रहे हैं, follow one thing at one time, take small steps, I'm sure you'll see results, okay, a happy travel girl is saying, even I am neep in, but after x-ray doctor says, only calcium deficiency है, yes, so start with calcium, either खाने में से calcium, okay, कहां से मिलेगा, sesame seeds, तिल में से मिल सकता है, milk I will not recommend actually, till the time मैं आपको मिलू, मैं नहीं बता सकूंगी, but most people might not react good or well with milk, तो milk नहीं, बट बाकी सारे आप, जैसे ग्रीन लीफी में थोड़ा होता है, sesame seeds में होता है, कुछ नहीं, तो at least calcium supplement, अगर डॉक्टर कहे, nutritionist कहे, तो you can start with that, all right, what exercises to avoid for knee pain, rags 8619, high impact exercise, jumping, jerking, fast movement, fast running, etc., avoid that, okay, consider कर सकते हैं, जिसमें knee पर लोड़ ना है, swimming, cycling, जैसे चीज़े, even yoga is fine, in case वो knee के उपर बहुत जादा लोड़ ना देता हो, तो, मनविंदर को और मैं, heel bone extend हो, तो क्या करे, उसमें ये आपको work नहीं करेगा, okay, if you have a heel bone extension, तो आपको joint placet नहीं करेगा, because it is a bone related issue, कि जो reverse नहीं किया जा सकता है, right, you probably have to talk to a doctor, I am not the right person, आप कोई भी, you know, doctor है, qualified doctor, उनके पास जाएए, understand कि इसमें क्या हो सकता है, and try to take the right steps, okay, अगर बोन ग्रोथ है ना, नजीरा नाज, आप कह रहे हैं कि, you have knee pain, but nothing in MRI and X-ray, right, तो doctor is saying कि bone growth in heel and nothing else, तो उसका देखे, उसमें MRI में आपको देख जाएगा, या X-ray में, right, तो doctor को पूछे, is it possible to check, if not, तो ऐसा मत सोचे कि कुछ नहीं है, और वो pain भड़ता जाए, do not tolerate the pain, okay, work on the pain, और कुछ तो solution होगा न, I am not ready to believe कि, कोई भी तकलीफ अगर दुनिया में create हुई है, बाहर या body में, उसका solution नहीं हो सकता है, समाधान पहले बनता है, रास्ता पहले बनता है, फिर उसके उपर bump बनते हैं, right, तो problem बाद में खड़े हुए है, पहले सल्यूशन है, तिस इस वाट आई फीजूशन है, मुझे काफी ज्यादा बादा बारती जा, अगर बादा बादा है, तो पहले तो आपका पॉच्चर सही रखे, mostly शायद आप स्लाउच पॉजिशन में चलते या बैठते होंगे, तो आप देखे कि आपके शोर्डर पीछे हो, हो सकी तो थोड़ा शोल्डर रोटेशन पूरे दिन में, जब-बादा समय मिले तो किजый, स्यूशन था बनापका पॉच्चर क्रेक्ट हो जाए, आपका यर शोल्डर के लाइन में होना छही, एर शोल्डर के लाइन में, आपका हिप जोइंट उसी लाइन में और उसी लाइन में नी और आपका अंकल, so that's the right position to sit, I mean to stand and walk, right? तो वो देखे कि slouch ना हो, बट आपके शोल्डर पीछे हो, and आपका mobile laptop या, you know, सबजी काट रहे वगेरा, उसमें बहुत जादा जुख के आप ना करें, तो वो थोड़ा दूर होगा, बट अभी के लिए already lower back pain है, तो yes, this is going to help, because inflammation थोड़ा जो होगा, pain होगा, उसमें आपको relief दे सकता है, okay, okay, Aasha volunteer has asked a very good question, वो पूछ रहे हैं, how do you differentiate your work from so many people out there, it's really confusing to choose one among multiple good amount of people who serve the same needs, just curious, Aasha ji, मैं अकेली, मैं नहीन ही कहूंगी that I'm the only one who's doing good, so many people are doing good, कैसे check करना कि वो genuine है या नहीं है, पहला तो यह है कि, you know, purpose of, purpose of working क्या है, अब वो मैं कैसे समझाओ, you know, probably you have to see कि intention क्या है उस इंसान का, क्या उसका intention profit कमाना है, क्या उसका intention fame पाना है, and you somehow get that vibration, you know, you somehow, आपको पता चल जाता है कि ये इंसान ना पैसो के लिए कर रहा है, ये इंसान ना benefit, खुद के benefit के लिए कर रहा है, तो intention is very important, intention क्या है उस इंसान का, okay, दूसरा जो होता है, check the ingredients, इनकेस आप प्रोड़क के बारे में बात कर रहे हैं, तो always, always check the ingredients, मैं जो आपको knowledge दे रही हूं, not necessary कि joint plus ही लेना है आरे चिन का, आपको जो मैंने बताया, वो सारे फॉर्मुला को ध्यान में रखते हुए, जहां पर ग्लोकोसा माइन है, जहां पर कॉंड्रोइटन है, MSM, curcumin, good quality, बिल जाती है, take that, okay, so basically, it's about intention, it's also about doing your own research, और खुद फॉलो कीजे, और देखे कि क्या feeling आता है आपको, all right, so, you know, मैंने ट्राइ किया है कुछ-कुछ लोगों को, मैं जवाब दे सकू, Raj Sapal is asking, if you have a little swelling in the knee due to an injury, how do you get read of it, okay, so, अगर injury की वज़े से swelling हुआ है, number one, number one is rest, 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 okay, RISE method, बहुत पुरानी method है, जो सिखाई जाती है, R, RISE, R is for resting, I is for icing, तो पूरे दिन में, हर दो गंटे पे, जब-जब, या तो के डॉक्टर जबताते हैं, icing कीजे, five minutes, तीसरा आता है, C is compression, and E is elevation, तो आप rest कीजे, icing कीजे, compression, यानि कि उसे tight अता कि, उसे जहां पर भी आपको चोटाई है, वहाँ, tight belt बांधना, यासा crab band हो सकता है, या कोई भी ऐसा band बांधना, ताकि वो नी का movement, even minor movement, पता भी नहीं चलता है, इस moment जो होते हैं, वो ना हो, और अखरी elevation, जब आप सो रहे हैं, या आप support दीजिए, बिसिकले अपने नी को आप support दीजिए, जितना हो सके, उतना, so these are like common things that you can do, but talk to a doctor, क्या injury है exactly, क्या हुआ है, root cause क्या है, take physiotherapy if needed, okay, if you are suggested, personal consultation करना है, मिली मेरी team के साथ, एक बार बात कीजिए, you know, you can just take one consultation from my team first, and see कि क्या हम सही में आपको help कर सकते हैं, if yes, you'll be guided कैसे help कर सकते हैं, tennis elbow के लिए, Smita Dalvi, meet with a good physiotherapist, okay, अच्छे physiotherapist के पास जाए, थोड़ी-थोड़ी exercises करे, I had a participant, उनके city का, she was from Maharashtra, I forgot the name of the city, completely forgot the name of the city, but Maharashtra से थे, और उनको tennis elbow का, you know, problem था, and she got read of that, मेरी जो किताब आरी, upcoming book, उसमें भी, Trishla Bafna उनका नाम है, Trishla Bafna, उनकी कहानी मैंने डाली हुई है, उन्होने कितनी सारी थेरपी स्की, ठीक नही हो रहा था, and with diet, with right, exercise, मेरे जो कोच उन्होने उनको train किया, और अभी वो 10 kg भी उठा सकते हैं, जो पहले, even 1 kg भी नहीं उठा सकते हैं, so it is possible to tackle it, alright, so I have taken quite a lot of time, and I have given you some amazing information, I believe, I really, really hope, कि इसे आपको help मिलेगा, I hope कि इसे आपको काफी सारा, clarity भी मिला होगा, फिर से मैं याद करवादू, इंडिया में जितने भी लोग हैं, आप जाएए, राइट्यूमनुट्रिशन.com slash joint plus राइट्यूमनुट्रिशन.com slash joint plus आप इवन इंस्ट्राग्राम पे, मेरे बायो पे, और यूट्यूब और फेस्बूक के उपर, आप डिरेक्ली, लिंक डिस्क्रिप्शन में जो दी है, वहाँ पर क्लिक करेंगे, तो वहाँ पर आपको 30% discount offer मिलेगा, डिरेक्ली आपको कोई coupon code कर यूज करने की जरुवत नहीं है, जैसे ही website में जाएंगे, अलरड़ी वो 30% cut करके ही हमने आपको offer दिया हुआ है, you can go there and you can buy from the website, Amazon पर अवेलेबल नहीं है, you can go and you can check everything, in case कुछ भी पूछना है, WhatsApp है, website के ओपर भी दिया गया है, you can just go there, maybe description में भी डाल देते हैं, and you can, you know, take this product, now let me know, जभी भी आप लेते हैं, उसके बाद मुझे जरूर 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 बताना, because I am really interested, कि इसे आपको help मिला, कितना help मिला, कितने समय में मिला, हम एक थोड़ा research भी करेंगे, कि जितने लोगों ने लिया, उनको कितने समय में result मिला, because it's very important for me, all right, so, Glucosamine, Curcumin, Chondroitin, और MSM जैसी चीजे डाल कर, जो Joint Plus बनाया है, finally we have launched it, this is a very, very big and important day for me, और I with the hope and belief, कि बहुत सारे लोगों के pain को दूर करने वाला है, this is my hope and my faith, I will see you very, very soon, एंए वीडियो को जरूर शेर करना, उन्नों के साथ, जिनको नी या Joint Relator कोई भी इस्यो है, arthritis है या rheumatoid arthritis है, this will help, because यह knowledge अपने तक नहीं रखना है, spread करना है, thank you and see you, bye-bye, take care, bye.